नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये Philosophy के ऊपर मेरा आठवां वीडियो है। इस वीडियो में आप लोगों को योग दर्शन के बारे में बताऊंगा। इस वीडियो में हम लोग योग दर्शन का परिचय देखेंगे, उसके बाद देखेंगे कि योग क्या है और अष्टांग योग के बारे में देखेंगे। दोस्तों, video को लास्ट तक देखिएगा। ये आप लोग चाहे किसी भी स्टेट के पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे छत्तीसगढ़ स्टेट हो, चाहे मध्य प्रदेश, चाहे राजस्थान, चाहे यूपी पीसीएस हो, ये आप लोग को हर पीसीएस एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद करेगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करेगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेन जो योग दर्शन है दोस्तों, योग दर्शन के प्रणेता कौन है, किनको माना जाता है, तो patanjali को माना जाता है। अब देखिए, जो मैं आप लोग को जो पिछला जो मेरा वीडियो लेक्चर था उसमें सांख्य दर्शन के बारे में बताया था। सांख्य दर्शन में हम लोगों ने पढ़ा था प्रकृति, पुरुष के स्वरूप, दो ही चीज़ को पढ़े ना, मतलब प्रकृति को पढ़े और पुरुष को पढ़े। प्रकृति और पुरुष में जब ईश्वर मिल जाएगा तो वो कौन सा दर्शन हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा योग दर्शन, ठीक है ना। सांख्य दर्शन में हम लोग बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ प्रकृति और पुरुष का। सांख्य दर्शन एक आस्तिक दर्शन है लेकिन अनिश्वरवादी दर्शन है, जबकि योग दर्शन जो है आस्तिक भी है और ईश्वरवादी दर्शन भी है। आप लोग को जब मैं पहला वीडियो बताया था उसमें बताया भी था कि आस्तिक दर्शन क्या है, जो वेदों को मानता है वो क्या है, आस्तिक है, और जो भगवान को मानता है वो क्या है, ईश्वरवादी दर्शन है। तो ये चीज़ को याद रखना है। तो जो सांख्य दर्शन है वो ईश्वर को नहीं मानता है, लेकिन जो योग दर्शन है वो ईश्वर को मानता है। इसलिए सांख्य दर्शन क्या है, अनिश्वरवादी दर्शन है, और योग दर्शन क्या है, ईश्वरवादी दर्शन है। और दोनों के दोनों दर्शन क्या है दोस्तों, तो आस्तिक दर्शन है, मतलब वेदों को, वेदों की प्रामाणिकता को मानते हैं। प्रकृति पुरुष के स्वरूप के साथ ईश्वर के अस्तित्व को मिलाकर मनुष्य जीवन के आध्यात्मिक, मानसिक और शारीरिक उन्नति के लिए दर्शन का एक बड़ा व्यवहारिक और मनोवैज्ञानिक रूप योग दर्शन में प्रस्तुत किया गया है दोस्तों, ठीक है। और इसका प्रारंभ किसने किया था, patanjali मुनि के योग सूत्र से होता है। अब हम लोग जान लेते हैं कि योग क्या है। योग जो है दोस्तों वो सब संस्कृत के शब्द युज, मतलब योग शब्द संस्कृत के युज धातु से मिलकर के बना है, और जिसका मतलब क्या होता है, युक्त करना या जोड़ना या मिलाना। महर्षि patanjali के अनुसार बात करें तो योग चित्तावृत्ति निरोध। महर्षि patanjali ने क्या किया, योग को कैसे परिभाषित किया है, योग चित्तावृत्ति निरोध। मतलब क्या होता है इसका, चित्त की वृत्तियों का निरोध या नियंत्रण ही क्या कहलाता है दोस्तों? योग है। अपने मन पर हमको कंट्रोल करना है, वही क्या है? योग के माध्यम से पॉसिबल है, ऐसे महर्षि पतंजलि जी ने कहा है। श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है, योग कर्मसु कौशलम, मतलब क्या है? कर्मों में कुशलता ही योग है। अपने कर्म में जो कुशल है, कुशलतापूर्वक हम लोग कर रहे हैं, वही क्या है दोस्तों? योग है। ये योग का डेफिनेशन अगर आप लोगों को पूछेगा तो ये लिखने में मदद कर सकता है। अब देखते हैं महर्षि पतंजलि ने योग के जो आठ सोपान बताए थे, इसको अष्टांग योग भी कहा जाता है, ठीक है। तो अब हम लोग अष्टांग योग के बारे में देखेंगे। और अष्टांग योग कौन कौन से हैं? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। अगर इसको संक्षेप में देखें, शॉर्ट में अगर समझने का कोशिश करें दोस्तों, तो जो हमको आठ स्टेप में है, आठ स्टेप में हम लोग क्या कर सकते हैं? मोक्ष या समाधि। भारतीय दर्शन का अल्टीमेट मोटो क्या है दोस्तों? मोक्ष की प्राप्ति करना। तो ये आठ स्टेप में पॉसिबल है। सबसे पहला स्टेप है यम। यम का मतलब होता है कि हमें बुरे काम करना छोड़ देना है। नियम का मतलब होता है हमें अब अच्छा काम करना शुरू करना है। आसन का मतलब होता है अब हमको अपने शरीर को स्वस्थ रखना है। प्राणायाम अपने श्वास पर संयम रखना है। कैसे हम लोग सांस पर संयम रखेंगे ये आप लोगों को पूरा आगे डिटेल में बताऊंगा। प्रत्याहार मतलब होता है अपने दोषों को दूर करना, जो हमारे शरीर के अंदर का जो दोष है उसको दूर करना है। धारणा मतलब होता है चित्त को ध्येय में लगाना, जो हमारा मोटो है उसी में हमारे मन को क्या करना है, लगाना है। ध्यान होता है अगर लग जाए, ध्यान जो है हमको मेनली लगाना है। और लास्ट में हमको मिलता है समाधि, जो स्थिर हो जाए वो क्या है, समाधि है, और जो लग जाए वो क्या है, ध्यान है। इसको हम लोग चलिए डिटेल में देखते हैं अष्टांग योग को। सबसे पहले यम। यम दोस्तों इसके पांच अंग होते हैं। मेन हमको क्या करना है दोस्तों, देखिए यम में यहाँ पर क्या बताया आपको, बुरे काम छोड़ना है। तो हमको यहाँ पर जो बुरे काम छोड़ने के जो जो चीज़ें किया जा सकता है वो चीज़ इसको यम में आते हैं। इसके पांच अंग हैं। तो पहला क्या है दोस्तों, हम लोग पहला क्या बुरे काम बंद कर सकते हैं, तो अहिंसा, किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करनी चाहिए, ये कहता है यम। अर्थात सभी जीवों पर हमको दया भाव रखना चाहिए। दूसरा हम लोग क्या चीज़ गलत काम है जो उसको छोड़ सकते हैं वो क्या है, कभी भी हमको झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए, मतलब कि हमको झूठ नहीं बोलना चाहिए। आस्ते चोरी नहीं करना चाहिए। ब्रह्मचर्य इंद्रियों पर संयम रखना चाहिए। अपरिग्रह मतलब आवश्यकता से अधिक धन का संचय नहीं करना चाहिए। तो ये यम के पांच पॉइंट हैं। और अगर शॉर्ट में समझे तो यम मतलब क्या है, बुरे काम को छोड़ना।
अब अगला है अपना नियम। नियम में दोस्तों हमको अच्छे काम करना शुरू करना है। मतलब क्या करना है हमको? शौच, शारीरिक और मानसिक शुद्धता रखना है। हमको क्या करना है? अपना शारीरिक और मानसिक शुद्धता रखना है, मतलब शरीर को और मन को साफ रखने के लिए जो काम कर सको वो करना है। दूसरा है लाभ। लाभ में आता है सॉरी संतोष। संतोष में इसके भी क्या है, पांच प्रकार है ना। पहला है शौच, मतलब अपने को साफ रखना है शरीर को और मन को। दूसरा है संतोष, हमको लाभ या हानि के प्रति निर्विकार का भाव रखना है। मतलब कई बार होता है ना कि अगर हमको कुछ का फायदा हो जाता है तो हम लोग यश या हू करके जो चिल्लाते हैं ना, और नुकसान हो गया तो अपना मुड़ी पकड़ के बैठ जाते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। लाभ हुआ तो ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होना है, हानि हुआ तो रोना धोना नहीं है, संतोष करो जितना मिल रहा है उसमें। तीसरा पॉइंट है तप। तप मतलब होता है निष्ठापूर्वक श्रम करते रहना है, अपना मन लगा करके जो काम करे उसमें करते जाओ करते जाओ करते जाओ, एक ना एक दिन तुमको कामयाबी मिलेगी। स्वाध्याय। स्वाध्याय का मतलब होता है अपने आप को निरंतर अध्ययन, मनन और अपने आप को जानने में लगाना चाहिए। हमेशा हमको जानने में लगना है। स्वाध्याय, अपने आप को जानने में क्या करना है, अपने मनन को, मन को लगाना है। पांचवा है इसका ईश्वर प्राणी निधान, मतलब संपूर्ण सृष्टि, समाज और विश्व में आस्था एवं श्रद्धा रखना है। ये नियम के पांच भाग हुए। शॉर्ट में समझे तो हमको क्या करना है, अच्छा काम करना शुरू कर देना है। शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्राणी निधान। यम का उद्देश्य जो है दोस्तों वो होता है आत्मनियंत्रण है, मतलब हमको खुद पर नियंत्रण रखना है। जबकि नियम का उद्देश्य है आत्मोन्नति, मतलब हमारे जो अंदर की जो आत्मा है उसकी उन्नति। पहले का संबंध स्वयं से है, मतलब यम का संबंध किससे है, हमसे खुद से है, और दूसरे का संबंध है हमारे व्यवहार से है। दूसरे का संबंध क्या है, व्यवहार जगत से है। ठीक है, तो यम और नियम इसमें अंतर भी पूछा जा सकता है, तो ये अंतर को आप लोग लिख सकते हो। अगला आता है दोस्तों अपना आसन, जो तीसरा अष्टांग योग का पार्ट है आसन। आसन की सिद्धि से नाड़ियों की शुद्धि और आरोग्य की वृद्धि और स्फूर्ति प्राप्त किया जा सकता है। मतलब अगर हम लोग आसन करें तो आसन करने से क्या होगा, हमारी जो नाड़ियां हैं, नाड़ियां आप लोग समझते होंगे, नाड़ियों में क्या हो जाएगी, शुद्धि होगी। हम लोग आरोग्य मतलब हम लोग निरोग रहेंगे, हमको कोई रोग से ग्रसित नहीं होंगे, हमें स्फूर्ति आएगी, मतलब हम लोग तवारो समझिए हम थोड़ा जो स्फूर्ति मतलब होता है जैसे कोई भी चीज़ को करने में थोड़ा सा जल्दी टाइप का जो होता है, एक्साइटेड रहेंगे हम लोग। और patanjali ने अपने रचित योग सूत्र में लिखा है, स्थिरम सुखम आसनम, चित्त को स्थिर रखने वाले तथा सुख देने वाले बैठने के प्रकार का क्या कहते हैं, आसन कहते हैं।
अगर हमको आसन का परिभाषा लिखना है तो पतंजलि के हिसाब से क्या है? स्थिरम सुखम आसनम, चित्त को स्थिर रखने वाले तथा सुख देने वाले बैठने के प्रकार को क्या कहते हैं? आसन कहते हैं। योग की आठ मंजिलों में या आठ सोपान बोलिए या अष्टांग मार्ग का जो थर्ड पॉइंट है वो क्या है दोस्तों? वो आसन है। अर्थात तीसरी मंजिल के लिए पहली व दूसरी मंजिल को प्राप्त करना अनिवार्य है। अगर हम लोग को आसन में बैठना है तो हमको यम और नियम को फॉलो करके ही बैठ सकते हैं, डायरेक्ट आसन में नहीं आया जा सकता है। अगला है प्राणायाम। प्राणायाम का सीधा से बात समझिए, baba ramdev का अगर आसन देखते होंगे तो जो सांस अंदर बाहर लेते हैं बस उसी का है प्राणायाम। प्राणायाम योग के आठ सोपानों में से चौथा चौथा सोपान है। प्राणायाम जो है दोस्तों वो दो शब्दों से मिलकर के बना है, प्राण प्लस आयाम। प्राणायाम शब्द बना है, प्राण का अर्थ होता है जीवात्मा, जीवात्मा माना जाता है, और लेकिन इसका संबंध क्या है? शरीरांतर्गत वायु से है, जो हम लोग सांस लेते हैं और छोड़ते हैं उससे है, जिसका मुख्य स्थान हृदय में है। व्यक्ति जब जन्म लेता है तो गहरी श्वास लेता है और जब मरता है तो सांस को पूर्णतः छोड़ देता है। जब हम लोग धरती पे जैसे माँ के गर्भ से निकले तो उस समय क्या लेंगे हम लोग? सांस को अंदर लिए, और जब मर गए तो उस समय तो सांस अंदर ले ही नहीं सकते, सांस तो हमारा चलता ही नहीं है। तो हम लोगों ने उस समय लास्ट पॉइंट में क्या कर दिया होगा, अपने सांस को पूर्ण रूप से छोड़ दिया है। अर्थात वायु ही क्या है? प्राण है। श्वास प्रश्वास की गति का नियमन कर प्राण शक्ति को उत्प्रेरणा देना, बढ़ाना, विस्तार, विशेष भाग में संचलित करना अथवा संपूर्ण शरीर में प्राण को नियंत्रित करना ही क्या कहलाता है दोस्तों? प्राणायाम कहलाता है। ये प्राणायाम का आप लोग परिभाषा लिख सकते हैं। श्वास प्रश्वास की गति का नियमन कर प्राण शक्ति को उत्प्रेरणा देना, बढ़ाना, विस्तार, विशेष भागों में संचलित करना अथवा संपूर्ण शरीर में प्राण को नियंत्रित करना ही क्या कहलाता है? प्राणायाम कहलाता है। जब हम सांस लेते हैं तो भीतर जा रही वायु शरीर के भीतर पांच जगहों में स्थिर हो जाती है। ये पांच जो है निम्न प्रकार के हैं। एक है व्यान, और ये देख लेते हैं आगे क्या है। पहला है व्यान। व्यान का मतलब होता है जो चर्बी तथा मांस का कार्य करती है। हमारे यहाँ पर जाकर के हवा थोड़ा सा स्टोर होगा व्यान में, चर्बी तथा मांस का कार्य करेगा। एक होता है समान, इस वायु का कार्य होता है हड्डी में होता है, जो हमारे हड्डी में जो हवा जाएगी वो क्या है? समान। और तीसरा है दोस्तों हमारा अपान। अपान का अर्थ नीचे जाने वाली वायु या शरीर के रस में होती है। उदान, उदान का अर्थ ऊपर से जाने वाली वायु, यह हमारे नाड़ी तंत्र से होती है। और पांचवा है प्राण। प्राण वायु हमारे शरीर का हालचाल बताती है, यह वायु रक्त में होती है। ये जो जो हमारे खून में जो रक्त है दोस्तों उसको क्या कहते हैं हम लोग? प्राण कहते हैं। और जो हमारे नाड़ी में होगा उसको क्या कहेंगे? उदान कहेंगे। एक अपान है जो हमारे शरीर के रस में होगा।
ठीक है। और समान क्या है जो हमारे हड्डी में होगा, और व्यान क्या है जो हमारे चर्बी में होगा, और जो हमारे मांस में होगा वो हवा कहलाती है। टोटल पांच प्रकार के यहाँ पर वायु को भी बताया गया है, या जहाँ पर पांच जगहों पर जहाँ पर हमारे वायु क्या है स्टोर होती है, इसके बारे में है। प्राणायाम करते या श्वास लेते समय हम तीन क्रियाएं करते हैं, ये तो सबको पता होगा। इसमें जब सांस लेते हैं उसको योग दर्शन में क्या कहा गया दोस्तों, पूरक कहा गया है। जैसे कि अगर एकदम संतुलित सांस लेंगे, जैसे आप लोग कभी सांस अंदर लेंगे तो उसको क्या कहेंगे, पूरक। सांस को थोड़ा देर अपने अंदर अगर रोकें, डायरेक्ट हम लोग सांस तो छोड़ते नहीं है, जैसे एकदम सांस लिए सांस छोड़े नहीं, सांस लिए और सांस को थोड़ा देर तक अपने अंदर रोके हुए हैं तो उस रोकने वाले पीरियड को कहते हैं कुंभक। और जब हम लोग सांस को छोड़ देते हैं दोस्तों तो उसको कहा जाता है रेचक। प्राणायाम करते समय हम श्वास लेते समय यह तीन क्रिया करते हैं, पूरक, कुंभक और रेचक। प्राणायाम दोस्तों शॉर्ट में समझना है तो क्या है, श्वसन नियंत्रण द्वारा मनो पर नियंत्रण। हमारे सांस को नियंत्रित करके अपने मन को नियंत्रित करना ही क्या कहलाता है, प्राणायाम कहलाता है, अगर शॉर्ट में समझना चाहे तो। आगे देखते हैं प्राणायाम के प्रमुख प्रकार हैं दोस्तों। एक है नाड़ी शोधन, इसको अनुलोम विलोम कहते हैं, baba ramdev बहुत कराते हैं अनुलोम विलोम। भ्रस्तिका है, उज्जाई है, भ्रामरी है, कपालभाति है, केवली है, कुंभक है, शीतकारी है, शीतली है, मूर्छा है, सूर्यभेदन है, चंद्रभेदन है, प्रणव है, उद्दित है और प्लावनी है। ऐसे बहुत सारे प्राणायाम के प्रकार हैं, ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगला है दोस्तों प्रत्याहार। जब इंद्रियां अपने बाहरी विषयों से मुड़कर अंतर्मुखी हो जाती है तो उस अवस्था को प्रत्याहार कहते हैं। मुख्यतः प्रत्याहार की सिद्धि में इंद्रियों पर अधिकार, जब हम लोग अपने इंद्रियों पर कंट्रोल कर लेंगे, मन की निर्मलता, हमारा मन निर्मल हो जाएगा, तप में वृद्धि होगी, दीनता का नाश हो जाएगा, शारीरिक आरोग्यता की प्राप्ति होगी तथा समाधि में प्रवेश करने की ताकत जब हमको प्राप्त होगी दोस्तों, तो जिस अवस्था में हमारी ज्ञानेंद्रियां अपने बाहरी विषयों से मुक्त होकर अंतर्मुखी हो जाती है उस अवस्था को प्रत्याहार कहते हैं। अगर आप लोगों को प्रत्याहार का पूरा डेफिनेशन लिखना तो बस इतना ही लिख सकते हो। ये यहाँ से जिस अवस्था से जिस अवस्था में हमारी ज्ञानेंद्रियां अपने बाहरी विषयों से मुक्त होकर के अंतर्मुखी हो जाती है उस अवस्था को क्या कहा जाता है, प्रत्याहार कहा जाता है। मतलब अब हमको बाहर से कोई मतलब नहीं है, बाहरी वातावरण से, मतलब हमने अपने इंद्रियों पर कंट्रोल कर लिया है, खाना पीने पे कोई मतलब नहीं है, मन एकदम साफ हो चुका है, अब हमारा तप करने पे ध्यान लग रहा है, शरीर जो है आरोग्य है, मतलब कि अब हमको बीमारियां नहीं होती हैं। जब ये सबको हमने प्राप्त कर लिया दोस्तों, तब हमको क्या करना है, जिस अवस्था में हमारी इंद्रियों पर इंद्रियां अपने बाहरी विषयों से मुक्त होकर अंतर्मुखी हो जाती है, इस अवस्था को क्या कहा जाता है, प्रत्याहार कहा जाता है। अगला है धारणा। चित्त का देश विशेष में बंध जाना धारणा है। इस अवस्था में मन पूरी तरह स्थिर तथा शांत रहता है। जब व्यक्ति प्रत्याहार में पारंगत हो जाता है तो धारणा सधने लगती है। कल्पना और विचारों का यथार्थ रूप लेना ही क्या कहलाता है दोस्तों, धारणा है। जिस धारणा सिद्ध, जिसे धारणा सिद्धि हो जाती है दोस्तों, कहते हैं कि ऐसे, ऐसा योगी अपने सोच या संकल्प मात्र से सब कुछ बदल सकता है। जैसे आप लोग पुराने ज़माने में टीवी वीवी में देखते होंगे कि भगवान लोग हैं, भगवान में लोग क्या कहें बैठे रहते हैं और यहाँ से जो सोचे उस चीज़ को कर डालते थे। ऐसे ही योगी के आशीर्वाद या शाप फलित होते हैं। कई बार पुराने ज़माने में देखे होंगे ना, ऋषि मुनि लोग श्राप देते हैं, तो जिनको धारणा की कैपेसिटी आ चुकी है वही आशीर्वाद या श्राप देंगे तो कुछ हो सकता है। तब कल्पना करें कि आप सेहतमंद और सफल व्यक्ति बनना चाहते हैं। धारणा में से मन पूर्णतः एकाग्र रहकर शक्तिशाली बन जाता है। अगला है ध्यान। ध्यान का संबंध दोस्तों मौन से है। मतलब अब इस समय आपको कोई हल्ला उल्ला नहीं करना है, चुपचाप रह करके कुछ नहीं सोचते हुए स्वयं के आसपास की गतिविधियों तथा स्वयं के शरीर की गति का अवलोकन करते रहने से भी जागरूकता का विकास होता है। आप चाहे तो आंख बंद करके बैठ जाएं और सांस को क्या करें दोस्तों, अंदर बाहर लें या श्वास प्रश्वास को ध्यानपूर्वक महसूस करते रहें। भीतर और बाहर मौन होना ध्यान की शुरुआत के लिए जरूरी होता है और ध्यान की सहायता से मन में राजस और तमस मल का क्या होता है दोस्तों, नाश हो जाता है तथा सात्विक गुणों का विकास हो जाता है। मतलब क्या है, आप लोग को ध्यान में लगाना है तो एक जगह चुपचाप बैठ जाना है और बाहर क्या हो रहा है, हमारे शरीर के अंदर क्या हो रहा है, इन सभी पर फोकस करना है। चाहे तो आप लोग आंख खोल सकते हो, चाहे तो आप लोग आंख बंद रख सकते हो। मेनली ध्यान करते समय आंख को बंद रखा जाता है और इस समय हम बाहरी चीज़ों को ना देख करके अपने अंदर महसूस करते हैं। अगला लास्ट स्टेप है दोस्तों समाधि। समाधि समयातीत है, जिसे मोक्ष कहा जाता है। लास्ट स्टेज भारतीय दर्शन का, हर कोई लास्ट में क्या इसमें पहुंचाएगा आपको, मोक्ष। इस मोक्ष को ही जैन धर्म में कैवल्य ज्ञान भी कहा गया है और बौद्ध धर्म में इसको निर्वाण कहा गया है। योग में इसे समाधि कहा गया है। इसमें कई स्तर होते हैं। मोक्ष एक ऐसी दशा है जिसे मनोदशा नहीं कह सकते हैं। समाधि ही मन, विचार और शरीर के पार जाने की कला है। समाधि प्राप्त कर लिए मतलब समझ जाइए अब आपको इस दुनिया संसार से कोई मतलब नहीं है, जीवन मरण ये सब खेल खत्म, अब आप संसार की जो गतिविधियां हैं, जन्म मरण जीना मरना बार बार, वो सबसे आप ख़त्म हो चुके हैं। अब आपको मोक्ष की प्राप्ति हो चुकी है। दोस्तों ये था अष्टांग योग का पूरा का पूरा आठों पार्ट। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.